हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग JAC Board Class-11th Economics में most very very important objective यानी एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर को पढ़ेंगे, जो आपके टर्म वन एग्जाम क्लास ग्यारह इकोनॉमिक्स के लिए वरदान साबित होगी। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एक से पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर एक, राष्ट्रीय योजना आयोग की नियुक्ति कब की गई? सन 1950 ईस्वी में। याद रखिएगा, सन 1950 ईस्वी में राष्ट्रीय योजना आयोग की नियुक्ति की गई थी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर दो, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की क्रिया अवधि क्या थी? 2007 से 2012 तक। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, देश में नीति आयोग कब बना? एक जनवरी 2015 को। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चार, महालनोबिस का औद्योगिक विकास मॉडल किस योजना में अपनाया गया था? सेकंड यानी द्वितीय पंचवर्षीय योजना में। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच, स्वतंत्रता के पश्चात भारत में किस आर्थिक प्रणाली को अपनाया गया? मिश्रित अर्थव्यवस्था को, मिक्स्ड इकोनॉमी को। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित में कौन योजना आयोग यानी नीति आयोग का अध्यक्ष होता है? प्रधानमंत्री यानी पीएम, प्राइम मिनिस्टर। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रथम पंचवर्षीय योजना कब लागू हुई? एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी को। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एट, योजना आयोग की स्थापना कब हुई? योजना आयोग की स्थापना पंद्रह मार्च 1950 को हुई थी। आगे देखिए question number nine, question number नौ को देखिए, वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? श्री नरेंद्र मोदी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, वर्तमान में निम्न में से कौन सी पंचवर्षीय योजना चल रही है? अभी कोई पंचवर्षीय योजनाएं नहीं चल रही है। आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, महालनोबिस का मॉडल किस पंचवर्षीय योजना में अपनाया गया? द्वितीय यानी सेकंड में। आगे देखिए, हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में। उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, उदारवादी औद्योगिक नीति घोषित कब की गई थी? चौबीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को।
आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत में औद्योगिकरण की प्रक्रिया प्रारंभ की गई थी कब? द्वितीय पंचवर्षीय योजना से, सेकेंड पंचवर्षीय योजना से। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत में व्यापार नीति को उदार कब बनाया गया? सन उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। आगे देखिए सोलह, भारत की विदेशी व्यापार नीति 2004-9 की घोषणा कब की गई थी? 31 अगस्त 2004 को। ऑप्शन एक सही उत्तर होगा, 31 अगस्त 2004 को। आगे देखिए सत्रह नंबर सवाल, बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? 2012 से 17। आगे देखिए 18 नंबर क्वेश्चन, नीति आयोग का गठन कब हुआ? नीति आयोग का गठन 1 जनवरी 2015 को हुआ है। आगे देखिए 19 नंबर सवाल, नियोजन के दीर्घकालीन एवं अल्पकालीन उद्देश्य परस्पर हैं, पूरक। नियोजन के दीर्घकालीन यानी लॉन्ग टर्म एवं अल्पकालीन यानी शॉर्ट टर्म उद्देश्य परस्पर पूरक हैं, पूरक कॉम्प्लीमेंट्री हैं। आगे देखिए 20 नंबर सवाल, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना संबंधित है यातायात से यानी ट्रांसपोर्ट से। आगे देखिए 21, बैंकिंग क्षेत्र अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में शामिल होता है? तृतीयक क्षेत्र में, सेवा क्षेत्र में, टर्शियरी सेक्टर में। आगे देखिए 22 क्वेश्चन नंबर देखिए 22, 22, राष्ट्रीय विकास परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता था? प्रधानमंत्री यानी प्राइम मिनिस्टर। आगे देखिए 23, उत्पादन क्रिया किस क्रिया का एक भाग है? उत्पादन क्रिया आर्थिक क्रिया का यानी इकोनॉमिक एक्टिविटी का एक भाग है। आगे देखिए 24, 24 देखिए, भारत की दूसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? 1956 से 61 तक। आगे देखिए अंतिम प्रश्न 25, पहली पंचवर्षीय योजना को किसने प्रस्तुत किया था? जवाहरलाल नेहरू ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, यानी प्रथम प्रधानमंत्री ने। ठीक है, चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.